वेलो गाइस वेलक तो आड चैनल और आज लेक किया है जॉन एलिया की साइट पोईटरी का रियक्शन एंड लाइक्शन की तो उसके बाद से काफी लोगों के हमें कमें चाहिते हैं यॉनकी और नहीं कर रहे हैं लाग हम ने कुछ पांट साथ मिंट का किया था क्लिप उनका यॉनका का पांट समय चैनल आग अपिसे और क्लिक फिसे वेले किम्हूम का हम ने किया तो किया था लॉत शायून का भी एंड रिटान एंड पांट इस अंदिया है वहुआ है लाग है लाग भी लेक्शन एंड कार विषवास एंड ने धर ड़िग्जान लेका रिगा मैं इनकी जादा वीडियोज नहीं देखी है मतलब एक दो ही देखी है लेकिन जितने भी देखी है वो हमें बहुत जादा अच्छी लगी थी और जॉन इलिया की मलब कहते है वो ऐसे लगता है कि बाप बाप होता है उनकी बीसिकली पोल्टरी को सुनकर हम लोग चाहे जितने अची हे बी मर्ज जिन लोग की पोल्टरी अशेयरी सुनने लेकिन इसना मज़ा कभी ने आगा जितना जना उलिया की पोल्टरी में आता है और要 सही माँ –एकल इस लगता है – उनकी पोल्टरी करते है और आसा लगता है कि हो जादे हवी वर्ट भी उजनी होते है आज आम ल जा अधिर एक विडियो देख से क्यए बाट लिए यह चाही आए, जी आगरदे एक दिखने मेरा समय अधिर विडियो बैर एक बड़ देखने हुआ है जी मैं बाट एक विजए टेख लेक्टी आग ले विजए है फिर माइक अधिया माई यह और नही बालि मैं वो ड्रॉप करके चले गए वैसा कि मुझे छोड़ने का तुम्हे को याप ने ये तजरह मैं आपको सुना रहा हूं उसके उन्माने सजा अचानत मजूब भाई ने फर्माई था कि तुम्हे जुरू पढ़ना हर बार मेरे सामने आती रही हो तुम्हे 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 हर बार मेरे सामने आती रही हो कौन हो यह खुद भी नहीं जानता हूं, तुम मज़को जानकर ही पढ़ी हु अजामने। तुम मुझे को जानकर ही पढ़ी हूँ और इस तरह अपने सजाथ बन गया हूँ तुम जिस जमीन पर हो मैं उसका खुदा नहीं तुम जिस जमीन पर हो मैं उसका खुदा नहीं तुम जिस जमीन पर हो मैं उसका खुदा नहीं तुम जिस जमीन पर हो मैं उसका खुदा नहीं तुम जिस जमीन पर हो मैं उसका खुदा नहीं तुम जिस जमीन पर हो मैं उसका बेज़ार हो गई हो तो बेज़ार ही रहो तुम को यहां क्या साय को पड़तों से क्या गरज तुम अपने हर उपने डीश की दीवार ही रहो मैं इफड़ाय की से बेमिहर ही रहा यह भी अल्टेकलीक साथ जिन्दगी की, मैं इट दायिस से पे मेर ही रहा, तुम इंतहाइस का मेयार ही रहो, तुम खुछी हो, यह सुनकर खुछी हुई गुई यह सुनकर खुछी हुई, इस रंग, इस अदा में भी पुर्तार ही रहो, मैं यह कप खुछी हो, यह सुनकर खुछी हुई, इस रंग, इस अदा में भी पुर्तार ही रहो, मैंने यह कप कहा था, महबत में नजास, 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 जब मैं तुम्हें नजास, महबत में नजास, महबत में नजास, महबत में नजास, जब मैं तुम्हें नजास, महबत में नजास, महबत में नजास, महबत में नजास, जले वोने के हैं जा मेरे सब्झरा के कमना मेरे सब्झना कि मेरे साइब कर किसी भे वा के हैं जब मेरे सब चरागे कमन्ना हवा के हैं जब मेरे सब चरागे कमन्ना हवा के हैं जब मेरे सारे खाफ किसी देवफा के हैं फिर मुझ को चाने का तुमें कोई हक नहीं है पिर मुझ को चाने का तुमें कोई हक नहीं तरहा कराने का तुमें कोई है कमाल ए यहार वाव क्या कमाल की दीप इमोश्टनल शाय इती पूरी की पूरी एट लास्ट में खुद उनके अंस्वाने लग गए थे और फूर इतना ज्यादा ज़ा अंत्या संटिमेंटल हो गए थे उनको देखे वही जब टाइडल लिखा था कि फील दाइन इस आई वह वैसा ही था उनकी वह पेन देखे न इतना दर्थ फील हो रहा था एंड साथ में वह जिस तरीके से जिस वह एक अंदास के साथ कहते है ना हर एक चीज उनके साथ घटी हुई हो तुमार को खाणते है क्या हम लुझेत ना कि शायर है कुिछ हूक शायरर को आप मो === और सेम मुझे भी ऐसा ही लग रहा था कि उनको बहुत जादा बुरा लग रहा था और जब तो वह लास्ट में उठकर चले गए तो मैं ऐसे हंडर परसेंट शौर थी कि सहीं उनको बहुत जादा बुरा लगा और उनके साथ कुछ बुरा हुआ था या तो शायद उनको कोई चले गए थी और ऐसा लग रहा था कि मतलब जिसके लिए भी वह कह रहे थे ना उसको भी मतलब जब भी सुनेगी ना तो उसको भी इमोशन होई जाए जाए और जब इन्होंने एक बात कही थी कि मैंने तो तुम्हें कहा नहीं था कि मिल्ले वफादार रहो ठीक है तो बहुत क्लोस फिंस को बता रहोता और सेम उन्होंने भी यह करा था कि इन्होंने दो लोगों का नाम लिया कि भाई गौर फर्माइएगा तो मिल्लब वह उनको दिखाना जाती थी कि अर उनको कितना जाद ऐसे हर्ट हुई है और उनकी बातों से वह चीज लग भी थी कि वह तो मुझे लगता है हुई है तो मुझे बातों स्परीया मेर्स शंदर बना यह हम एख और वह एख आगए नगर ता अचे में उनकी छख़ए है तो मुझे लगे इनकी जाि को ऐने लागा happen GET लागा दर्द बहुत गाइनल के रहना है, अमर्वा कि रिखा रहा है असरे लिखा है और रीच आप लिखा, ग्रवार अभीन कारे रहे हैं